वेलकम टो एंथ्रो इंटरनेशनल तोड़ी वी वी डिसकसिंग अर्ली ट्रंजिशनल हुमन्स जिन में से हमें होमो हैविलस को पढ़ना है तो यह हमारा सिल्बस है नेट जैरेफ और यूपी असी का इनमें अब देख सकेंगे हमने अभी तक सारा यहां तक कवर किया अर्ली हुमनेडिस का लास्ट हमने पढ़ लिया लास्ट लेक्चर में तो अभी हम पढ़ रहे हैं आज की लेक्चर में अर्ली ट्रंजिशनल हुमन्स डैट इस होमो हैविलस जो यहां पर दिया गया है नेट जैरेफ सिल्वस में जब यूपेसी की बात करेंगे तो यहां पर पिलियो प्लस्टोसीन हुमनेडिस इन सौथ एंड इस्ट अफेरिका यह पढ़ने हैं जिन में अस्ट्रोलेपैसीन भी पढ़ने हैं जो सारा कुछ हमने कवर किया इन में ट्रंजिशनल पिलियो प्लस्टोसीन टाइम पीरियड में लैस्टी में अ summarize let's start with our first slide its also its nickname is handyman and it was discovered in 1960 why it is named as handy man that we will study in our next slide and where it was living it was found in Eastern and Southern Africa. इस्ट अफेरिका और सौफ अफेरिका में यह रहता था और इन विच टाइम पीरिएट वाज लिविंग बेवें 2.4 मिलियन तो 1.4 मिलियन एगो और वो डिस्कवरद इट वाज टीम लेड बाइ साइंटिस्ट लुईस और मेरी लीकी लुईस और मेरी लीकी का एक टीम था जिनमें उनका सन भी था उन्होंने यह डिस्कवर किया होमो हैबलेस एक्चुल में यह जो फॉइंडिक यह जो फॉसल होमो हैबलेस की वो इनके बेटे नहीं डिस्कवर की कैसे की वो हमने स्लाइड परढ़ेंगे और फॉसल वे यूनीक दैन अर्लियर हूम हूमन एट इस जो यह इनका एक्सपडिशन था लुईस और मेरी लीकी का इसके टीम का इट वैटीन 1962-63 और 1960 में ही डिस्कवर हुआ लेकिन क्या होमो हैबलेस एट ओल्डवाइ गोर्ज इन टंजानिया तंजानिया कहां पे है इस्ट अफएरिका में तो लीकी सन जॉन थन लीकी फांड पीसस अब जाज पार्शल क्रेनियल वोट और हैंड बोंस फ्रोंड वेड़ वन डेटी तो 1.8 मिलियन यर्स अगो देव बोनी रमेंस वैर एंसर्कलड बै लूजली पाइल स्टॉन तो लीकी जो है लीकी का सन जॉन लीकी और मेरी लीकी और लीकी का जो बेटा है जॉन थन लीकी उसने कुछ फोसल्स देखे जूरिंग एक्सकिवेशन जब यह वहाँ पे एक्सकिवेशन कर रहे थे ओल्ड वेगार्ज तंजानिया में तो उसने कुछ फोसल पीसिज देखे जिन में जा था पार्शर क्रेनियल वोल्ट था और यहां पे पाये गए देवर एंसर्कृट बर लूजली पायल स्टों लूजली पायल किये गए थे स्टों उनके अंदर यह पाया गया वट लीकी थाट लीकी थाट इट वस अडिवेलिंग ओफ ए हुमनेट विच बलॉंग्स तो जीनस होमो एंड नेमड इट होमो हैबलस द होमो मीन्स हम मेंस हेंडी मैन àयरक पाyet विलेक्स दियेड़ प्रयूंजकन होमो मीन्स हींड के इंड क्या के बोनस मिले थे हैंड के मड़िय। कि he was making tools the piled stones according to Leakey were wind breaks constructed by homo habilis तो Leakey के interpretation के according जहां ये fossil मिला fossil के bones से ये लगता था कि ये tool बनाता था that's why it was called homo habilis, handyman तो जो इसके इरिद के रिद ये pile of stones पाए गए that was constructed by homo habilis as a wind break according to Leakey it was a wind break the pile of stones was wind break which was constructed by homo habilis जो cranial के पैस्टी जब इसकी देखी गई that was found to be 680 cc जो हमने अभी तक जो पड़े चाहे हमने pre-hominid देखा या early hominid था उनके बरक्स में ये बहुत ज़्यादा थी बहुत ज़्यादा ने इनके बरक्सी ज़्यादा थी cranial capacity which to leaky was further proof for separating homo habilis from astralopithecus africans तो इससे क्या ये एक और प्रूफ था जब हमने देखा इससे पहले astralopithecus की इससे कम cranial capacity थी जो हमने early hominids में पढ़ा astralopithecus के चाहिए हमने परेंथ्रोपस पढ़ा या astralopithecus के ये पढ़ा these were the early hominids तो यहाँ पे इसको ये और एक प्रूफ था इसको astralopithecus या early hominids से अलग करने का क्या था इसका प्रूफ? cranial capacity because they were having cranial capacity lesser than this homo habilis so he separated him तो उन्होंने इसको separate किया it was nicknamed as johnny's child तो आपको ऐसे exam में आते हैं कि जो homo habilis उसका क्या निकने में तो johnny's child भी और handy man भी उसका निकने में johnny's child क्योंकि जो ये expedition था इसमें ये क्या बोलते हैं इनका बेटा था जॉन थन तो उसने इसको excavate किया तब ही इसका नाम रखा गया johnny's child इसने इसको discover किया एक्सकेवेशन के दोरान पहले जो fossils है उसके वो किन को मिले वो इनके बेटे को मिले तब ही इसका नाम निकने में रखा गया johnny's child इस species one of the earliest member of the members of the genes homo has a slightly large brain case जो हमने बात की ओब अभी उपर 680 cc थी इसका brain case and smaller face इसका जो face था वो small था and teeth were also small and in australiopithecus or older hominine species then in australiopithecus जो उपर भी डिसकस किया हमने इसका जो face था वो छोटा था capacity जो brain की थी that was large and then australiopithecus and teeth were smaller than australiopithecus or we can say from early hominids or hominid or early older hominid but it still retains some ape-like features लेकिन इसमें ape-like structure अभी भी था जो कुछ चीजे थे कुछ characteristics थे वो ape-like थे like it was having long arms जैसे apps में long arms होते हैं not अइसे जो angle है वो ऐसे करके हैं prognathic है forward face है जो मुह है नीचे वाला जाइड वो थोड़ा forward की तरफ है तो इससे यहां पे इन्हों ने यह अस्ट्रियोपेथिकस से भी अलग किया because it was having larger brain case, smaller face, smaller teeth than what? अस्ट्रियोपेथिकस और early hominids तो यह उन में भी नहीं आता है यहां पे जब आपने इसको बाकी characteristics देते हैं अब जब अगर यह अस्ट्रियोपेथिकस या early hominids में नहीं आता है तो second option क्या है? hominid के साथ रखना but hominid में भी नहीं आया यह क्यों? क्योंकि इसको prognathic face था कुछ features इनको apps जैसे थे, like long arms थे, prognathic face थे था तो इसको तबी हमने कहा transitional human तो पहले early human था, फिर hominids आये, homo sapiens आ गए तो उनके बीच जो है, उसको हमने बोला transitional humans तो उन transitional human में homo habilis आता है I hope आपको यह समझ आया, क्यों इसको handyman का नाम दिया गया क्यों इसको johnny's ने child कहा गया यह भी मैंने explain किया इस species along with homo rodolphenses is one of the earliest members of the genus homo तो यह जो species है, homo habilis की और homo rodolphenses की यह मानी जाती है, earliest member of genus homo while the scientists used to think that homo habilis was the ancestor of homo erectus recent discoveries in 2000 of a relatively late 1.44 million years old homo habilis and a relatively earlier 1.55 million years old homo erectus from the same area of northern Kenya challenged the controversial view that these species evolved one after the another तो पहले माने जाते थे, earlier जो scientists थे वो मानते थे कि homo habilis जो है, it is the ancestor of homo erectus इसके बाद का जो homo erectus आ गया, यह उसका ancestor है कौन homo habilis, homo erectus का ancestor है बट जो 2000 में recent, जो 2000 में discovery हुई वहाँ पे जब हमने date किया तो जो homo habilis का date था, that was 1.44 million years ago बट जो homo erectus का था, that was 1.55 that means homo erectus was before homo habilis so, तो हम कैसे कह सकते हैं कि it was the ancestor of homo erectus क्योंकि homo erectus तो इससे पहले का ही था and that also belonging to the same area of northern Kenya और पाया गया इसी area में northern Kenya में जहां पे क्या जगा का नाम है इलर्ट लेक तुर्काना में पाया गया तो वहीं पे ये खतम हुआ वहीं पे ये जो view था scientist का कि homo habilis ancestor है homo erectus का वो खतम हो गया क्योंकि date के according जो homo erectus था जो recent excavation 2000 के excavation से पता चला that was older than homo habilis तो यहां पे बात ही नहीं पैदा होती है कि homo habilis homo erectus का ancestor था so early homo had smaller teeth than australopithecus but their tooth enamel was still thick and their jaws were still strong indicating their teeth were still adopted during some hard food possibly only seasonal when their preferred food became less available तो जो earlier homo थे उनमें small teeth पाये जाते थे then australopithecus but यहीं जो इनके हम बात करें transitional humans की इनके जो थे दान्त वो smaller थे जो हमने last time में भी discuss किया australopithecus से small थे but जो enamel था दान्त का that was thick वो क्या था वो थिक था and their jaws were still strong और jaws जो है वो strong थे which indicating their teeth were still जिससे हमें ये अंदाजा हुआ कि they were eating hard food उनके enamel hard थे that means they were eating hard food cup possibly only seasonal जब उनको खाना नहीं मिलता था जब खाने की दिकत होती थी soft foods available नहीं होते थे शायद तब ये in hard food का use क्या करते थे तब ये खाते थे Dental Microvir से क्या पता चला Dental Microvir suggest studies suggest that the diet of Homo habilis was flexible and versatile and that too were capable of eating a broad range of foods including some tougher foods like leaves, woody plants and some animal tissues but they that they did not routinely consume or specialize in eating hard foods like brittle nuts or seeds dried meat or very hard tubers ये self-explanatory है कि जो Homo habilis है Homo habilis was eating variety of food, versatile food खाता था, कभी hard भी खाता था, कभी soft भी खाता था जेसा कि हमने पहले भी बता दया it was possibly because of the seasonal variations he was eating tougher food like leaves, wood softer food like leaves, wood plants, animal tissues and also nuts or seeds, dried meat or very hard tubers okay, so both he was adjusted to both types of food whether it was hard food or soft food another line of evidence for the diet of Homo habilis comes from say some of the earliest cut and percussion marked bones found back to 2.6 million years ago scientists usually associate these traced or buttery of large animals direct evidence of meat and marrow eating with the earliest appearance of the genes Homo including Homo habilis and there are also some evidence that scientists have found some bones in which marks were marked, cut and dents from eating marks scientists believe that they believe, scientists believe that this which has been eaten, which has been eaten in large animals it is actually direct evidence of meat eating, bone marrow eating or meat eating evidence scientists have found some bones that can be captured and had some bones as well and through some evidence of both bones they can be cut, the bones of the dai bone marrow, which was taken out from the from the dead so if we see the young men who have any evidence, it is possible to find some bones in which the the elements were done फिर्वीत कि प्रिकेशिन थार्फ पर्कुछिन आप कि अजर इसे फिर्ज़ने कि अजर गर्वीने आप बनार देत शौन पूल फॉटिए जन गुटाजिकर शर्वार पर्कॉट कि और भाव गुट इस तवार्विने कावड जड़ एन स्वेड़ीने संदित होन्य गुटीन तो कुछ साइन्टिस्ट्स बिलीव करते हैं कि होमो जो है जो यह ट्रंजिशनल होमो है अर्लियर जीनिस होमो है दे वैर एक्चुली मेंकिंग दे स्टोन टूल्स एंड वार यूजिंग डैट बनाते भी थे और यूज भी करते थे उनको जब यूज करेंगे आदे लोग जो यूज करते थे जिसे एप्स भी कुछ स्टिक्स का यूज करते हैं स्टोन का यूज करते हैं बट दे आर नॉट मेंकिंग बट कुछ साइन्टिस्ट्स बिलीव करते हैं कि होमो जो है अर्ली होमो लाइक होमो हैबलस भी दे वैर यूजिंग एंड दे वैर मेंकिंग दे अर वो भी रहा करते थे इसी time period में इसी geographical area में so we can't say it was the homo habilis or this transitional homo it can be another this species who were using these tools so this is difficult to test this hypothesis is difficult to test whether it was homo habilis or some other species so this is all we have for today in transitional humans we have to study only homo habilis now we will in our next lecture we will do homemade evolution and we are continuing we are continuously making the videos as per the syllabus and we are taking care of including each and every part in our video so keep watching don't miss it and like please share with your friends and don't forget to like and subscribe thank you once again